15 मिनट में बनके तैयार हो जाएगा हमारा ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इसको बनाने के लिए ना ही आलू उबालने की ज़रूरत है और ना ही मैदे को गूंथने की। बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। तो चलो आ जाओ इसको बनाते हैं।
नमस्ते, मैं संतोषी Santoshi Kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।
इसको बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम बेसन। तो ये करीब मैंने दो कप बेसन लिया है, जिसको मैंने पहले ही अच्छे से छान लिया था। फिर हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो ये करीब मैंने वन टेबलस्पून नमक ऐड किया है। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। हमें इसमें पहले थोड़ा सा पानी ऐड करना है और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। और इसे हमें जब तक मिक्स करना है जब तक जो हमारा बैटर है वो फूल के अच्छी तरीके से डबल नहीं हो जाता। इस बीच में आपको थोड़ा थोड़ा करके पानी भी ऐड करना है। मुझे करीब एक गिलास पानी लग गया था। ये देखिए जो हमारा बैटर है ये अच्छी तरीके से डबल हो गया है फूल के। अब हम इसको साइड में रख देंगे अच्छे से ढक कर जब तक हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं। अब हम रखेंगे गैस पे कढ़ाई, जिसमें मैंने डाला है डेढ़ टेबलस्पून तेल। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून जीरा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे कलौंजी, जो हमने थोड़ी सी डाली है। फिर इसमें मैंने तीन से चार हरी मिर्चें कट करके डाली थी। कड़ी पत्ता हम इसको डालेंगे और इसको हमें अच्छी तरीके से थोड़ा सा भूंज लेना है। हमें इसे लाल भी नहीं करना है, हमें इसे नॉर्मल अच्छी तरीके से भूंजना है। इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे सूजी। तो ये करीब मैंने वन कप सूजी लिया है और इसको भी हमें अच्छी तरीके से भूंज लेना है। सूजी को हमें सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से पकाना है, जब तक जो सूजी का कच्चापन है वो भी अच्छे से दूर हो जाएगा। सात से आठ मिनट बाद जो सूजी है वो कुछ इस टाइप की हो जाएगी। ये देखिए हमारी जो सूजी है वो अच्छे से पक गई है। इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे वन कप वाटर। तो ये करीब मैंने नॉर्मल पानी लिया है, ये गुनगुना पानी नहीं है, एकदम नॉर्मल है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून चिली फ्लेक्स और वन टेबलस्पून नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हो और चिली फ्लेक्स को थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हो। इसको अगर हमें चटपटा बनाना है तो चिली फ्लेक्स हमें थोड़े से ज़्यादा ऐड करने पड़ेंगे, वरना जो सूजी होती है वो थोड़ी सी फीकी होती है, इसलिए हमें थोड़ा सा इसको चटपटा बनाना पड़ेगा। ये देखिए जो है ना, आप इसमें पानी डाल दोगे तो ये कुछ इस टाइप का हो जाएगा और हमें इसको छः से सात मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। जब ये कुछ इस टाइप का हो जाएगा तो समझ जाइए पक गया है। इसको हमें ठंडा कर लेना है। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा इसके बाद क्या करना है, हमें हाथों की सहायता से इसके बॉल्स बनाने हैं। ना ज़्यादा हमें इसके बड़े बॉल्स बनाने हैं और ना ही ज़्यादा हमें छोटे बनाने हैं, एकदम मीडियम साइज़ के बॉल बनाने हैं। ये देखिए कुछ ऐसे ऐसे ही मैं है ना एक और बना लेती हूँ और ऐसे ही मैंने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। ये देखिए अब क्या करेंगे, हमने जो बेसन का बैटर लिया था वो हम चेक करते हैं। हमारा बैटर जो है वो एकदम परफेक्ट है। देखो इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, जो हमने बॉल्स है वो हम इसमें डिप करेंगे अच्छी तरीके से और इसको करेंगे हम डीप फ्राई। और आपको जो इसमें तेल रखना है वो ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। एकदम बहुत ही ज़्यादा तेज़ आंच में अगर आप इसको रख दोगे तो वो अंदर से अच्छे से नहीं पकेंगे।
इसलिए अगर आपको इसको पकाना है तो आपको थोड़ा मीडियम आंच में ही इसको पकाना पड़ेगा। धीरे धीरे आप इसको इस तरीके से हिलाइए और देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये बन के तैयार होंगे। आपको इसको अच्छे से धीरे धीरे करके सेकना है। जब आप इसको सेकोगे तो आप देखोगे इसका कलर धीरे धीरे चेंज होने लग जाएगा। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और फिर मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए, ये जो है हमारे वड़े, ये बहुत ही अच्छी तरीके से सिक गए हैं। अब क्या करेंगे, हम इसको बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, आपको फिर इसको ऐसे अच्छी तरीके से बाहर निकाल लेना है। अब मैं क्या करती हूँ, और भी जो वड़े हैं उसको भी हम अच्छी तरीके से बना लेते हैं। जब आप और भी वड़े बनाएंगे तो आपको उसको भी इसी तरीके से अच्छे से सेकना है। आपको बस इतनी ही चीज़ों का ध्यान रखना है, जो गैस है वो एकदम नॉर्मल होनी चाहिए, तेज़ नहीं होनी चाहिए। और आपको ये ध्यान रखना है जो आपके वड़े हैं वो कढ़ाई में ना चिपके, इसलिए आपको एकदम मीडियम आंच में ही इसको अच्छी तरीके से सेकना है। जैसे ही अच्छे से सिक जाए फिर आप इसको बाहर निकाल लीजिए। ये देखिए, जो मैंने दूसरी बार वड़े बनाए थे वो भी अच्छे से सिक गए हैं। हम इसको भी बाहर निकाल लेते हैं। तो लीजिए, बन के तैयार है हम सबको पसंद आने वाला रवा बटाटा बड़ा। बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं और बहुत ही झटपट बन गए हैं। ये देखिए कितने ही सॉफ्ट है ना, और इसकी फिलिंग कितने अच्छे से आई है, ये देखिए। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।